तो देखिए आज मैं अपने रोज प्लांट पे यह दिखा रही हूं कि कितनी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है मैंने इनको जन्वरी में रीपॉर्ट किया था अच्छी तरह से फर्टिलाइज डाल के इसकी मिट्टी चेंज कर दीती यानि कि जड़ों को अच्छी तरह से मैंने एक एक जड़ को भी खेर के दुबारा से रीपॉर्ट किया था और मैंने इस वेस पे रीपॉर्ट किया था कि या तो मेरे प्लांट बचेंगे या फिर खराबी हो जाएंगे क्योंकि फ्लावरिंग तो होई नीरी थी इसमें और सर्दियों भर बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हुई थी एक एक दो दो हुई थी लेकिन जब सही ये मैंने रीपॉर्ट बगरा किये तो अच्छी ग्रोध निकल के आई आप देख सकते हो एक एक ब्रांच पे तीन-तीन कलिया हैं और ये कुछ देसी हैं कुछ हाईवरिंग गुलाव हैं और अब ये देखिए इस टाइम पे ये कलियों से ब्रांचों से भरे पड़े हैं तो आज मैं इन में फर्टिलाइजर दे रही थी तो वही मैं आज आपको बताऊंगी कि अगर आपके भी ऐसे गुडलाव की प्लांट की ग्रोध रोग गई है और ग्रोध नहीं हो रही है या पत्तियां पेली पड़ रही है तो आप कौन-कौन से फर्टिलाइजर इन में आप इस टाइम पे दे सकते हो तो पहले तो आप इस टाइम पे रिपॉड भी कर सकते हो मार्च चल रहा है तो रिपॉड भी कर सकते हो थोड़ाuting साबधानी से उसको थोड़ा बहुत सेडमी रखके रिपॉड कर देना और जब तक… उसकी नए ग्रोध ना चालू हो जाए तो उसको सेड में ही रखना है तो देखिए मैं ले आती हूँ फर्टिलाइजर और फिर मैं इसमें डालूंगी मैं कौन सा फर्टिलाइजर लेके आ रही हूँ और इतनी अच्छी ग्रोथ के लिए मैं वही fertilizer यूज करूँगी क्योंकि मैंने जब से report किये हैं तो मैंने काफी दिन बाद fertilizer दे रही हूँ इतना report करने के इतनी जल्दी fertilizer नहीं देना चाहिए कम से कम एक या डिड़ महिने का wait करना चाहिए जब तक वो जितना भी हमने इसमें fertilizer दिया था उसके पूशक तो थे हमारे plant ना खीचले जब तक हमें दूसरा fertilizer नहीं देना है तो उसी fertilizer से ये मेरी इतनी धेरो कलिया आ गई है और काफी सारी छोटी-छोटी कलिया निकल भी रही है तो आई हो मैं बताती हैं वो कौन सा fertilizer है अब जो मुझे देना है तो ये मुझे अब देना है D.A.P तो क्योंकि इस टाइम पे D.A.P देना बहुत जरूरी है क्योंकि ये बहुत छोटी-छोटी कलिया बन नहीं है इनको थोड़ी अब तागत की जोरत है और अगर इस टाइम पे हम इस तरीके का fertilizer नहीं देंगे D.A.P बगएरा जो भी है तो ये हमारा प्लांट क्या करेगा अपनी तागत कलियों को देगा और फिर कलिया तागत लेंगी तो प्लांट की पत्यां पीली पढ़के ज़ड़ने लगेंगी और ज़ड़तर प्लांट अपना खाना पत्यों से ही बनाते हैं तो ऐसे हमें इसको fertilizer देना बहुत ही जरूरी हो जाता है तो मैं इसमें देखिए साम का time है और जो भी fertilizer दिया कीजिए वो साम के time दिया कीजिए और डीएपी के लिए पहले आपको अगर डीएपी के दाने इस में डालने है तो पहले जिस तरीके से मैंने मौशेर बना लिया है अपनी मिट्टी में मैंने थोड़े दिर पहले पाने दे दिया था तो अब मैं इसमें क्या करूँगी? चार चार पांच पाद दाने और इसका तरीका भी मैं बता देती हूँ DAP का सही तरीका कैस क्या है तो ऐसे जैसे मैं दावा रही हो मिट्टी में आपको ऐसे दावा देना है ऐसे नहीं चोड़ना है उपर में अगर उपर में छोड़ोगो तो फिर वो इतना हमारे प्लांट को helpful नहीं रहता है इतना micronutrients नहीं मिल पाते हैं जो हमारे प्लांट को मिलने चाहिए और प्लांट की manage time से थोड़ा दूर करके हमें ये fertilizer दावाना चाहिए और प्लांट का size देखके उसे आप से देने चाहिए अगर प्लांट healthy है बड़ा है तो उसमें 6-7 दाने आप डाल सकते हो अगर छोटा है तो 4 या 5 दाने आप डाल सकते हो और क्योंकि अब गर्मी आने वाली है तो fertilizer का जैसे कि हम सड्डियों में double जैसी एक भाग fertilizer लेते थे और उसमें एक या दो गुना हम पानी कर लेते थे तियना भी नहीं लेकिन अब नहीं करना है अब एक भाग फटिलाजर है उसमें दस गुना मैं पानी ले लेना है तब हमें करके डालना है और मैंने डीएपी डालने के बाद मैं कुछ दिन बाद का मैं इसको रिजल्ट दिखा रही हूं अपना और देखे कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो र आते हैं तो मैं सोची चलो आज ही कर देती हूं और देखिए अभी बहुत सारी कलियां खिलना बाकी है अगर मैं कल का भी इंतिजार करूंगे तो फिर यह जड़ जाएंगे दूसरे और आ जाएंगे तो काफी डेरों फूल मैं अपने मंदिर में भी ले जाती हूं और यहा मैं कौन सा फर्टिलाजर दूगी अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब भी कर लेना और यह जो फर्टिलाजर हमें अभी दूँगी तो आप इसको सर्दियों में भी दे सकते हो और देखिए मैं दूर से सर्दियों में मस्ट्ट के का फर्टिलाजर हैं तो उससे पहले हमें क्या करना है हमारी प्लांट की मिटी एकदम सूखी होनी चाहिए और हमें उसको गुडाई कर लेना चाहिए तो देखिए एकदम भुर भुरी में टिवरी है और मैं इसको गुडाई कर रही हूँ तो जितनी भी इसमें जैसे जंगली घास बगेरा उगाती है तो उन्हें हमें निकालते रहना है क्योंकि क्या होता है न जब हम फ्लांट में फर्टिलाजर देते हैं तो जंगली घास होगाती है तो थोड़ा अपनी एनरजी खेशती है हमारी प्लांट की और वो बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रोध करती है और देखिए ये ब्रांच में दिखा रहे हैं कितनी हैवी ब्रांच निकली है जो भी मैंने फर्टिलाजर दिया था उसमें रिपोर्टिंग में अगर अपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज एक बार उसको देख लेना पूरी जानकारी मिल जाएगी कितनी ज़्यादा मात्रा में ब्रांच क्यों निकली है कौन से फर्टिलाजर से निकली है तो देखिए ये इस तरीके कि मैं गास भी निकालती जा रहे हूँ और अपनी गुड़ाई भी करती जा रहे हूँ तो आपको भी ऐसे ही देख लेना ह और प्लांट की क्या होता है कि जब गुड़ाई करते तो हम अच्छे से उसकी रूट्स को भी एर मिल जाती है और ये से हमारे प्लांट की भी साफ सपाई हो जाती है पीली पत्ती बगरा अब इस टाइम पे सूखे फूल बगरा तो हमें थोड़ा सूखे फूल कट करो तो नीचे से कट करो और पेली पत्ती भी हटाते रहना है तो देखे ये है वो फटिलाजर जो हम सर्दियों में भी तो सर्दियों में तो हम यूज करते ही करते हैं और गर्मियों में भी इसको बहुत हम अगर हमें आ जाएगा ना गर्मियों में भी यूज करना तो हमारे प्ला पूरा 10 या 15 भाग पानी मिलाओंगी यानि पूरा बाल्टी भर लिया है मैंने और एक तब पतला सा बना लिया है बिलकुल पतला बना लेना है क्योंकि गर्मी बहुत तेज अब दूप हो गई है हमारे प्लांट जल सकते हैं और देखे मैं इसमें डाल दूँगी अगर वीड मैं बावाई